आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज इंदौर में स्टार्टअप कॉन्क्लेव का वर्चुअल शुभारंभ करेंगे। सरकारी स्कूलों की पांचवीं और आठवीं कक्षा की परीक्षाओं के परिणाम आज दोपहर में होंगे घोषित। कल होने वाली नेशनल लोक अदालत के लिए व्यापक तैयारियां और भोपाल में चल रही हॉकी INDIA सीनियर महिला राष्ट्रीय स्पर्धा में उत्तर प्रदेश ने गुजरात को बारह शून्य से हराया। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज मध्य प्रदेश स्टार्टअप नीति का वर्चुअल शुभारंभ कर स्टार्टअप पोर्टल की शुरुआत करेंगे। इस अवसर पर इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में आयोजित मध्य प्रदेश स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2022 को प्रधानमंत्री संबोधित भी करेंगे। कॉन्क्लेव में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चुनिंदा स्टार्टअप की सफलता की कहानियों का संग्रह भी जारी करेंगे। पेश है इस संबंध में एक रिपोर्ट।
इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में आयोजित स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2022 में विभिन्न हितधारक भाग लेंगे। मध्य प्रदेश स्टार्टअप नीति 2022 की कई विशेषताएं हैं जो इसे देश में एक अलग पहचान देती हैं। इसमें संस्थागत रूप से विषय विशेषज्ञों की सहायता से मध्य प्रदेश स्टार्टअप सेंटर की स्थापना, उपयुक्त ऑनलाइन पोर्टल का विकास, विश्वविद्यालयों, राष्ट्रीय और राज्य स्तर के तकनीकी और प्रबंधन संस्थानों सहित अन्य शैक्षणिक संस्थानों से आवश्यक शैक्षणिक सहायता का आदान प्रदान करना भी शामिल है। उल्लेखनीय है कि पिछले वर्ष के दौरान ही उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा मध्य प्रदेश के 500 से अधिक स्टार्टअप को मान्यता दी गई है। इसी तरह प्रदेश में 1900 से अधिक मान्यता प्राप्त स्टार्टअप में से अधिकांश स्टार्टअप प्रगति के विभिन्न चरणों में हैं। राज्य में लगभग इकतीस फीसदी स्टार्टअप भोपाल में और चवालीस फीसदी इंदौर में स्थित हैं। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमशीलता राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर आज ग्रामीण जनजातीय तकनीकी प्रशिक्षण का शुभारंभ करेंगे। प्रबंध संचालक क्रिस्प डॉक्टर श्रीकांत पाटिल ने बताया कि कौशल और उद्यमिता मंत्रालय तथा राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के सहयोग से जनजातीय युवाओं के लिए संसदीय संकुल परियोजना का शुभारंभ किया जा रहा है। इस परियोजना में ग्रामीण जनजातीय युवाओं को तकनीकी प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रयोग के तौर पर सर्वप्रथम मध्य प्रदेश में यह प्रशिक्षण कार्यक्रम किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में इस प्रायोगिक परियोजना के सफल संचालन के बाद यह परियोजना पूरे भारत में कार्यान्वित की जाएगी। प्रथम चरण में प्रायोगिक परियोजना के रूप में भारत के छह राज्यों मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र और उड़ीसा से चयनित सत्रह जिलों के सत्रह समूहों के लगभग ढाई सौ लाभार्थी शामिल होंगे।
प्रदेश के शासकीय विद्यालयों की कक्षा पांचवीं और आठवीं के विद्यार्थियों की वार्षिक परीक्षा के परिणाम आज दोपहर तीन बजे घोषित किए जाएंगे। कक्षा पांचवीं की परीक्षा में लगभग आठ लाख छब्बीस हजार और कक्षा आठवीं की परीक्षा में लगभग सात लाख छप्पन हजार विद्यार्थी सम्मिलित हुए हैं। सभी विद्यार्थी अपना परिणाम राज्य शिक्षा केंद्र पोर्टल पर अपना समग्र आईडी डालकर देख सकेंगे। उल्लेखनीय है कि लगभग बारह वर्षों बाद प्रदेश में कक्षा पांचवीं और आठवीं का वार्षिक मूल्यांकन बोर्ड परीक्षाओं के अनुरूप किया गया है। निर्वाचन आयोग ने मध्यप्रदेश की तीन सीटों सहित पंद्रह राज्यों में राज्यसभा की सत्तावन सीटों के लिए द्विवार्षिक चुनावों के कार्यक्रम की कल घोषणा कर दी है। चुनाव की अधिसूचना 24 मई को जारी की जाएगी। नामांकन की अंतिम तिथि 31 मई है। 10 जून को मतदान और उसी दिन वोटों की गिनती होगी। चुनाव में शामिल सीटों के सदस्यों का कार्यकाल इस वर्ष जून से अगस्त के बीच समाप्त होने वाला है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। प्रदेश में कल नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए जिलों में तैयारियां की जा रही हैं। धार जिले में छत्तीस खंडपीठों का गठन किया गया है। वहीं खंडवा जिले में लोक अदालत के संबंध में लोगों को जानकारी देने के लिए कल एक वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। गुना जिले में सत्ताईस खंडपीठ गठित की गई हैं, जिनमें करीब सात हजार प्रकरण सुनवाई के लिए पेश किए जाएंगे। प्रदेश में जल्दी ही होने वाली नगरीय निकायों के चुनाव में ईवीएम और त्रिस्तरीय पंचायतों के चुनाव में मतपत्र और मतपेटियों का उपयोग किया जाएगा। ईवीएम की संख्या सीमित होने के कारण यह निर्णय लिया गया है। राज्य निर्वाचन आयुक्त बसंत प्रताप सिंह ने यह जानकारी कल सभी जिलों के कलेक्टर के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से निर्वाचन तैयारियों की समीक्षा के दौरान दी। उन्होंने बताया कि नगरीय निकायों के चुनाव दो चरणों में और पंचायतों के चुनाव तीन चरणों में कराए जाएंगे। बैठक में ईवीएम, सूचना प्रौद्योगिकी, सामग्री प्रबंधन और प्रशिक्षण के संबंध में भी विस्तृत जानकारी दी गई। संस्कृति विभाग 11 मई से प्रदेश के नवासी जनजातीय ब्लॉकों में रामकथा साहित्य में वर्णित वनवासी चरित्रों पर आधारित वनवासी लीलाओं, भक्तिमती शबरी और निषादराज गुह्य की प्रस्तुतियां आयोजित कर रहा है। अलीराजपुर और सिवनी में 11 से 14 मई, शहडोल में 16 से 19 मई, धार में 17 से 18 मई, मंडला और उमरिया में 21 से 22 मई, जिला श्योपुर में 24 से 25 मई और छिंदवाड़ा में 24 से 27 मई तक वनवासी लीला कार्यक्रम किए जाएंगे।
भोपाल में खेली जा रही बारहवीं हॉकी INDIA सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप में कल सातवें दिन भरपूर हॉकी एक्शन देखने को मिला। दिन के पहले मैच में तमिलनाडु ने हॉकी अरुणाचल को बारह शून्य से हराया। वहीं दिन के दूसरे मैच में उत्तर प्रदेश हॉकी ने पूल जी के मैच में हॉकी गुजरात को बारह शून्य से हराया। हॉकी कर्नाटक और हॉकी अंडमान और निकोबार के बीच पूल एफ के मैच में कर्नाटक को वॉकओवर मिला। और अब बात मौसम की। प्रदेश के कई जिले इस समय लू की चपेट में हैं। मौसम विभाग के अनुसार धार, शाजापुर, राजगढ़, खरगोन, खंडवा और रतलाम में लू से दोपहर में जनजीवन प्रभावित रहा। प्रदेश का सर्वाधिक अधिकतम तापमान 46 डिग्री सेल्सियस राजगढ़, खरगोन और रतलाम में दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने 14 जिलों में आज भी लू चलने का अनुमान जताया है। राजधानी भोपाल में तिरतालीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान दर्ज हुआ। मौसम विभाग ने कहा है कि मई के दूसरे पखवाड़े में भी तापमान और बढ़ने की संभावना है। बुलेटिन में अब कुछ समाचार संक्षेप में। कल अंतर्राष्ट्रीय नर्सिंग दिवस के मौके पर आगर मालवा जिले में सरकारी अस्पतालों में पदस्थ नर्सों के योगदान के लिए उनका सम्मान किया गया। खंडवा, इंदौर, धार सहित अन्य जिलों में भी कार्यक्रम आयोजित किए गए। नरसिंहपुर में तीन दिवसीय नरसिंह महोत्सव को गौरव दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। इस दौरान कल पहले दिन कृषि मंत्री कमल पटेल इसमें शामिल हुए। डिंडौरी में कलेक्टर रत्नाकर झा ने गुरुवार को ग्राम सरहरी, कुकरामठ और हर्रा में गेहूं खरीदी केंद्रों का औचक निरीक्षण किया और दो कर्मचारियों को अनुपस्थित पाए जाने पर नोटिस जारी किया गया है। भोपाल नागपुर फोर लेन पर बैतूल जिले में पंखा के पास कंटेनर कार बाइक के हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई और एक गंभीर रूप से घायल हो गया। सीहोर जिले में रोज 45 से 55 टन कचरा निकलता है। सीहोर नगर पालिका परिषद ने नवाचार करते हुए solid waste collection and processing plant लगाने की स्वीकृति प्रदान की है। और ग्रामीण क्षेत्र की जनता की समस्याओं का निराकरण करने और पात्र हितग्राही को जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के उद्देश्य को लेकर धार जिले के कुक्षी में जन सेवा शिविर का आयोजन किया गया। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज इंदौर में स्टार्टअप कॉन्क्लेव का वर्चुअल शुभारंभ करेंगे। सरकारी स्कूलों की पांचवीं और आठवीं कक्षा की परीक्षाओं के परिणाम आज दोपहर में होंगे घोषित। कल होने वाली नेशनल लोक अदालत के लिए व्यापक तैयारियां और भोपाल में चल रही हॉकी INDIA सीनियर महिला राष्ट्रीय स्पर्धा में उत्तर प्रदेश ने गुजरात को बारह शून्य से हराया। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।